ऐलो दोस्तों मैंज सभीताजय की चैनल नि व्लॉग में आप सभी का स्वागत है तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के साथ सेर कर रहे हूं गेहू की आठे का बहुत ही चटपटासा और हेल्दी सानास्ता जो की बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी क्रंची बनकर तेयार हुआ तो देखी सकते हैं आपको मैंने तोड कर दिखाया है तो देख सकते हैं कितना मतलब बहुत ही क्रिस्पी बना है दोस्तों तो चलिए हम रेस्पी स्टार्ट करते हैं मेंने के लिया है hai तो है एल येके की लिए हम लिया है दो प्रise और फ़ेक्टिस बनांता है कि आप टोस्तों कुर। मैंने आ gap लिए है अब हमने लिया याद रहें रहें थन्डाइ अंच्छे मेल फ्रिग वाश्कुन वेश्स insights से अगे तो हमें ठंडा करने के बाद ही इसे ग्रेट करना है तो आप देख सकते हमने आलों को ग्रेट कर लिया है और एक प्लेट में ले लिया है दोस्तों इक बाउल में अब इसे बाउल में ट्रांसपर करेंगे और यहां पे कुछ सब्जिया लिया है लिया सिमला मिर्चा जिसे हमन तो आप मिर्ची दोस्तों अपने हिसाब से डालना जैसा आप के बच्चे खाते हो या आप लोग खाते हो उस हिसाब से आप मिर्ची डालना क्योंकि आप बच्चे के लिए बना रहे हैं तो तीखा कमी बनाईए और यहां पे मैंने डाल दिया हरा धनिया और चिली फ्लेक्स डाल दिया दोस्तों और तिल डाल दिया थोड़ा सा थोड़ा सा हमने डाल दिया है कलोजी और इसमें डाल देंगे स्वादा नुसार नमक भूटक हलिधी नाल तफी, भड़त भूटा, धर्छफयदार मिर्च पाउडरोग। झाल इस टफिण नाना मरेट बन कर recreate they out work कई लाखे के लिए लिए व देख सकते हैं अब इसमें डाल देंगे स्वाधा नूसार नमक क्योंकि नमक इस टपिन बी रहेगा तो इसा आप डालना है यहां पर एजवाइन ले लिया है ऑज्वाइन को महतों से क्रस्क कर देंगे तो इससे अच्छा फुलेवर हो जाता है औ और इसमें डालेंगे दो चम्मच तेल के जगे पर घी भी डाल सकते हैं अब इसे मिक्स करेंगे ताकि मतलब यह हमारा आटा जो है खसता बने जैसे आप कचोड़ी और समोसा का आटा बनाते हैं वैसे हमें बनाना है इसका आटा जो बैंडिंग होने लगेगा बॉल जैसा बनने लगेगा मुठी तो समझ लीजिए कि हमारा आटा तयार हो गया खसता हो गया है तो देख सकते हैं आटा हमारा तयार हो चुका हम इसमें दीरे दीरे पानी डालते हुए इसका हम डो बनाएंगे ना तो ज्यादा हाड में बनाएंगे ताकि हम रोटियों को बेल सकें तो यहां पर हमारा आटा हो चुका है रेडी अब इसे हम रख देंगे दस मिनट के लिए रेश्ट पर तब तक हम एक घोल बना लेंगे आटे का इसे हम रख देंगे मैं ले लिए एक बाउल में डालेंगे दो चम्मच गेहुका आटा एक चमच हम डालेंगे सूजी जिसे रवा बोलते हैं अब इसमें डालेंगे हरा धनिया और हरा लेसुन डाल रहे हरा लेस्ट के जगे पर ₃फ याव.cek इसमें डाल देंगे तिल और कलॉजी डाल देंगे चिली फ्लैक्स नमक डाल देंगे हल्ती पावडर डाल देます और पानी से बनाती हुआ में तो इसमें हमने पानी और हैं backward इस इसी तरह से हमें सिस्का घोलो करना है जादा मनला नहीं रखना है तो मारा घोल रेडी हो चुका अब चकला लिया है चकले पिलेंगे एक लोई आंटे की जिसका हमें रोटी तयार करना है बड़े साइज का जैसे आप रोटी बेलते हैं तो वैसे ही हमें आटा डस्ट करके लो अब हम इसमें इस्टफिन डालेंगे तो इस्टफिन दोस्तो अच्छे से भरना है तभी हमारा नास्ता अच्छा बनकर तियार होगा और अच्छा लगेगा खाने में दोस्तो आप देख सकते हैं हमने इस्टफिन भर लिया है अब हम दोनों साइट से इसे फोल्ड करेंगे त दूसरे साइट का उठा के उसके ऊपर से हम अच्छे से दबा देंगे दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसे दबा दिया है इस तरह से हमें दोनों साइट से दबा देना है और साइट साइट का ना इसे कट कर देना है दोस्तों आप देख सकते हैं हमने दोनों साइट का कट क पटा और साथ में हेल्दी तो होता ही है दोस्तों क्योंकि यह हूं के आटे का है तो हेल्दी तो रहे गाई और यहां पर देख सकते इस्टफिन बिल्कुल इसका निकलेगा नहीं जब हम इसे फ्राइ करेंगे अब हम दूसरी दूसरा रोटी भी बना कर इसी तरह से हम नास्त करना है तो देख सकते हैं यह नास्ता भी त्यार कर लिया इसे भी हम कट कर लेंगे दोस्तों मिल्कुल थीजाइक doc canadone कर दोस्तों अचानक से अगर आपके घर में महमान आ जाता है यह बच्चो का खाने का मंद धूली हैा आपको ही चोटी बुक लग रहे हैं शाम की तो आप इसे फटा फट' बनाकर खा सकते हैं अब देख सकते हैं रहो इन त्यार कर लिया दोस्तों अब नहीं पिपन में यहांट थे युटार दीप करेंगे और आप देख सकते हैं इसी तरह से इस स्पुन में हमने डाल दिया दिया कर आप है मानिय है दोस्तो बहुत ही टेस्टी लगता है बहुत ही टेस्टी लागता है तो ऑ हमने एक度 साइट कति हुआ थी ह्यात है और इसे आलट विश्वी कस थी क्पानी होने!" इसे हमें मीडियम फ्लेम पर ही इसे फ्राई करना है दोस्तों अगर आप एक बार इसे बना कर खा लेंगे तो यकीन मानिए दोस्तों समोसा कचोडी बिल्कुल भी भूल जाएंगे सिर्फ यही खाना पसंद करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा बिल्कुल नास्ता एकदम भी फ्राइ हो चुका है गोल्डन ब्राउन हो चुका है और एकदम अपस में ऐसा मतलब लग रहा है तो अगर हेल्दी सा कुछ खाना हो तो आप इस रेसिपी को जरूर आजमाना दोस्तों बहुत ही हेल्दी होता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगदा और फटा फट बन भी जाता है भीना सोचे समझे बन के तयार भी हो जाता है तो दूसरा बैच भी हमारा तयार हो चुका है दोस्तों आप देख रहे हैं कितना कलर फुल लग रहा है कितना लब गोल्डन ब्राउन एकदम एम्मी एम्मी सा और खुश्बू बहुत अच्छी आर्यस में से दोस्तों तो लीजे दोस्तों हमारा चटपटा सा और हेलदी सा गेहूं क्यांटे का नास्ता क्रिस्पी क्रंची और खस्ता तयार हो चुका है दोस्तों तो आप लोग भी एक बार इस रेस्पी को जरूर अजमाना दोस्तों ट्राई करना और कमेंट बॉक्स में बताना आपको देँ दिए तोस्तों ट्राई ठाथ क्योंते दूस्तों प्रोच को जरूज।